हेलो दोस्तों में हुस्वेता और मेरे चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम दम आलू बनाएंगे यह दम आलू खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी लगता है जब भी कुछ सब्जी समझ में नडा आए तो अप यह दम आलू बनाकर तैयार कर सकते हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, तो यहां मैंने 600 ग्राम आलू ले लिया है, यह मीडियम साइज का आलू है, अगर आपके पास इसे छोटा आलू हो, आप छोटे साइज की आलू ले, क्योंकि छोटे आलू से दम आलू अच्छा बनता है, तो इसे हम सबसे पले वास कर ले तब तक इसे साप कर ले, आलू को मैंने अच्छी तरह से साप कर लिया है, अब इसे हम छीलेंगे, तो सारे आलू के छिलके को अमिकाल ले, तो सभी आलू को मैंने छील लिया है, इसे एक बार हम फिर से साप कर लेंगे, तो इसमें हम पानी डालेंगे, और आहाथ से इस तर करते हुए हम आलू को साप कर लेंगे इसे दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे क्योंकि इसमें अभी हमें होल करना है इसके बाद हम इसे साप नहीं करेंगे अब आलू ले अब फोग की सहता से इसे होल कर ले इस तरह से तो सभी आलू को हमें इसी तरह से होल करना है आप नाइप की सहता से भी इसमें होल कर सकते है नाइप से भी यह बहुत अच्छी तरह के से इसमें होल हो जाता है तो सभी आलू में इसी तरह से होल कर ले तो इसे हम जब होल करेंगे तो होल करने के बाद इसे हमें नहीं धोना ह तो यह अंदर तक पानी एव्जॉब कर लेगा उसके बाद हम इसे जब फड़ाई करेंगे तो बहुत ज़्यादा देल के छीटे आएंगे तो मैंने यहां पे कड़ाई को गर्म होने के लिए रखा है इसमें हम तेल डालेंगे तो यहां मैंने सरसो तेल लिया है सरसो तेल में यह सबजी ज़्यादा अच्छे बनते हैं अगर आप सरसो तेल पसाद नहीं करते तो आप कोई भी तेल ले सकते हैं तो तेल को हम अच्छी तरह से गर्म होने देंगे तो हमें आलू को फड़ाई करना है इसलिए हम इस समें तो तो तेल जब से गर्म हो जाए तो इसमें हम कुल्याद संताओं आलू डालेंगे तो आलू समें 80 percent तक पकाना है और भाकी के हम इसे ग्रेवी Melt तो जब तक यह अच्छी तरह से golden color हो जाए तब-tक इसे हमें पाकाना है गोल्डेन कलर आने तक इसे हमें पकाते राना है अलू को अच्छा गोल्डेन कलर आने में कम से कम पांच मिनट लग जाता है थोरा सा टैम लगता है और देखे यहां पर यह अच्छा गोल्डेन कलर हो गया है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे आलू को मैंने निकाल लिया है और तेल यहां पे थोरा ज्यादा है इसमें से थोरा सा तेल निकाल लेंगे अभी हमें मसाले नहीं भुनने है थोरे से इसमें हमें प्याज प्राइ करने है तो तेल यहां ज्यादा है तो हम निकाल लेंगे यह तेल बाद में यूज हो जाएगा यहां मैंने एक लम्बे कटे हुए प्याज, तीन सूखी लाल मिर्च, एक इंच अधरक और साथ से आठ लहसुन ले लिया है इसमें हम सभी प्याज अधरक लहसुन और मिर्च को डाल देंगे प्याज को हल्खा सा कलर आने तक हम इसे फराई करेंगे प्याज में हलका सा कलर चेंज हो गया है इसमें हम एक कटा हुआ टमाटर डालेंगे दो चमच काजू डाल देंगे टमाटर को हलका सौप्ट होने तक पकाना है तो जितना आप प्याज ले उतना ही टमाटर लेना है और टमाटर यहां हलका सा सौप्ट हो गया है तो गैस को हम निकाल लिया भông तो निकाल लिया है इसे थंड़ा करेंगे तो इसे मोच चुक पयाज रबु रबादेड़ भादे के सलें मिक्सी जार हमें अज़ा प्लिर सभेतेको तो अब देखे इसे थाको आप nossa फ्लिया है सब अब नियुकार प्लाइब कर दे हम सब्लीट निकाल लें तो गैस पे मेंने फिर से कराही को गर्म कर लिया और जो मैंने एक्स्टिर तेल निकाला था वही तेल लॉटिल को गर्म होने देंगे इसमें हम आदी छोटी चमच हल्दी पौडर डालेंगे एक छोटी चमच कस्मेरी लाल मिर्च पौडर डालेंगे इससे बहुत अच्छा सा कलर आता है अब इसी समय हम त्यार क्या हुआ मसाला डाल देंगे इसे मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम डाल देंगे एक छोटी चमच अधी छोटी चमच जीरा पॉडर इसे मिक्स करते हुए मसाले को हम अच्छी तरह से पकाएंगे जब तक की मसाले में अच्छा कलर ना जाए और आप देख सकते हैं कि मसाले में कितना अच्छा सा कलर आ गिया है तो अब इसमें हम डाल देंगे एक चमच नमक टेश्ट एकॉर्डिंग मिक्स कर ले मसाला भून दे गया है इसे हम ढखके लोब लेंपे दो मिनट और पकाएंगे दो मिनट बाद देखी मसाला में कितना अच्छा प्यारा सा कलर आ गिया है तो मसाला हमारा बिल्कुल रेडी है अब हम सबसे लाश्ट में इसमें डाल देंगे गरम मसाला आधी चमच इसमें हम गरम मसाला डाल देंगे आधी छोटी चमच अमचूर पौडर मिक्स कर ले कि इससे लोग लिंपी इसे हमें लिए तक पकाना है तब तक की आलू अच्छी तरह से पखनाज़् था 15 मिनट के बाद हम चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं कि ग्रेवी पहले से कितना थिक हो गया है आलू अच्छी तरह से ग्रेवी को एबजोब कर लिया है तो हम पहले एक आलू को चेक करेंगे तो इस तरह से काटके तो देखे यहां आलू अच्छी तरह के से पक चुका है अगर आलू थो नहीं पके अच्छे से तो इसे आप चार से पांच मिनट और पका ले गैस को बंग कर देंगे और बारी कटा हुआ धन्या पता डाल देंगे और चलिए अब इसे हम सर्व कर लेते हैं तो देखिए बहुत यह टेस्टी सा दम आलू बनकर तयार हुआ है अक्सर हम लोग के घर में हड़ी सबजिया न होती है और समझ भी नहीं आता कि हम क्या बनाए तो आलू तो हमेशा हम लोग के घर में उपलब्द होती है तो आप आलू की यह रेसिपी बना के ट्राइ कर सकते हैं आपको यह रेसिपी जबूर पसंद आएगी वीडियो अच्छ में पस्त आपको यह रेसिपी बनाए पसंद आपको यह रेसिपी जबूर तो हमें तो हमेशा है तो हमें लोग के बना कि आपको यह साउएगा झालू का